नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों सेट प्रिक्टिस करने का मतलब होता है कि एकजाम के सीलेवस और पेटरन के अधार पर तैयारी को सटिक और अस्ट्रोंग बनाना साथ में महतपूर्ण परसनों का रिवीजन करना जो परिक्षा में बार बार पूछा जाता है चली दोस्तों तूफान ठम जाते हैं जब आगई लगी हो चीने में चलिए शूरू करते हैं पहला question है कि पढ़ना क्रिया का भेद है ऑफ इसका कोरेक्ट एंसर है कि सो कर्मक यानि पढ़ना जो क्रिया का भेदे यह कौन सा कर्मक है सो कर्मक भेदे इसे समझेंगे कैसे सो कर्मक क्रिया करता है कि वह क्रिया जिसमें करता द्वारा किया गया कार्ज किसी अन्य चीज को प्रभावित करता है तो वहाँ पर सो कर्मक क्रिया होती है जैसे पढ़ना एक क्रिया है जिसका प्रभाव बाकि पर पढ़ेगा पढ़ना एक क्रिया है जिसका प्रभाव बाकि पर पढ़ेगा वो सव कर्मक क्रिया काल आता है तो इसका correct answer हो गया so कर्मक next नेश्ट कोचन है कि पयोधी समनार्थी सब्द है ते इसका correct answer है option number D समुद्र का समनार्थी सब्द होता है पयोधी समुद्र का और भी जैसे परियावाची सब्द है जिसे सागर, जलधी, निर्निदी ये सब समुद्र का परियावाची सब्दे नेस्ट कोचने कि अधिकरन कारक के चिन है इसका correct answer है में पर ये क्या होता है देखिए कि जिस सब्द से किरिया के आधार के होने का बोध हो तो वो अधिकरन कारक कहलाता है किरिया के आधार का कि किरिया का आधार है जैसे कि में पर वो पढ़ने में तेजे ठीक है ये किरिया क्या है कि पढ़ने में तो ये हो गया अधिकरन कारक के चिन हो गया में पर इस सब जो होता है ने अधिकरन कारक के चिन है नेक्स्ट कोच्चन है कि ब्रिधी का बिलोम है यानि कि एंटो बिर कि सैसब्सब्सब्सब्सब्सद्सथ कilt सकता था जो सब्द पदार्थ कि अवस्था गुन दोस धर्म ये शॉभाव का बोद करयाता है वह अज्वाव yum संग्यां हुगा, next question है, कि संस्कृत के जो सब्द मूल रूप से हिंदी में परियोग किया जाते हैं, वे कहलाते हैं, तो इसका correct answer है, वो तत्सम कहलाता है, जैसे कि संस्कृत का कोई सब्द है, ठीक है, और हिंदी में भी हुबहुबः वही सब्द का बिना परिवर्तन के ग्राम, ग्राम का करते हैं, गाउं, तो यह हो गया, ततभव सब्द हो गया, next question है, कि भर पेट की समास का उदारन है, तो इसका correct answer है, यह OBAI समास है, ठीक है, देखें, जिस समास का पहला पद OBAI हो, और जिस से बना समस्त पद किरिया विसेशन की तरफ परियुक्त हो, उस जिसे OBAI समास काते हैं, जैसे परती दिन, यथा सकती, परती मास, यह सब क्या भर पेट, यह सब हो गया, OBAI भाव समास का लाता है, next question है, कि कभी का इस त्रिलिंग रूप है, तो इसका correct answer है, कभी 3, ठीक है, इसका correct answer है, कभी 3, next question है, कि हिंदी भासा में कुल बेंजन है, इसका correct answer है, दंत से होता है, ठीक है, जब उचारन करेंगे, तो फिल करेंगे, तो याद आसानी सोजागा, तो, देखे, यह होता है, आपको लगए कि तालू, लेकिन ध्यान रखना है, देखे, दंत ध्वनी वो होता है, कि जिनके उचारन में, जीभ दातों की पिछले इसमें बोलता फिल करने के लिए, जीरंड हमेशा ध्यान रखना है, कि भारव का चौथा रूप होता है, इसका correct answer होता है, ड्रिंकिंग, आई एम एडवर्स टू ड्रिंकिंग, नेस्ट कोच्छन है, कोच्छन नमबर 12, फिल इन दा बलेंग सबीठ दा राइट होमोफोन, तो यहां होमोफोन करने का मतलब है, कि ऐसा सब्द जिनकी धोनी समान हो, यानि कि समान धोनी वाले यानि साइनों एक तरह से हो गया, जैसे कि the days of the cats are sharp, तो यहां क्या होगा, इसका correct answer है, पाउज होगा, पाउज, पाउज मतलब होता है, पंजा, यानि कि the pass of the cats, यानि बिल कि find the suitable adjective of the given word affection, affection जैसे noun है, तो affection के इसका adjective रूप क्या होगा, तो इसका हो जाएगा, affection का हो जाएगा, affectionate, ठीक है, यह affection मतलब असने हो गया, और adjective रूप इसका affectionate मतलब होता है, असने ही, next question है, कि fill in the blanks with the right participle, जै पार्टिशुपूल इसमें फिल करना, पार्टिशुपूल में क्या होता है, कि भी थरी लगता है, पार्टिशुपूल में भार्ब का तीसरा रूप का यूज होता है, इसका correct answer हो जाएगा, he speech wise a spell bound, next question है, कि fill in the blanks with the appropriate preposition, तो preposition इसमें फिल करना है, heat travels by car, देख़ए, पिरी पोजिशन, जैसे क्या है कि heat travels by car, यानि वो कार से यात्रा करता है, ठीकि, जिस साधन से कार pod बाइक या बंद हो जाता है, यानि कि उसके अंदर यात्रा करता है, जैसे और बैठ के तो वो बाय होता है, ठीकि, यही अगर आता heat travels bike ये motorcycle तो own हो जाता यानी वो car थी bike पर यातरा करता है तो यहाँ ओन हो जाता लेकिन उसके अंदर बैठा हुआ है उसमें तो उसका हो जाएगा heat travels bike car वो अब हम लोग खेलते हैं कोई खास game की बात कर रहा है कोई खास game की बात कर रहा है खेलते हैं कौन सकेंग चेस तो कोई खास की बात हो खास बस तो यह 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 यहीं सत्रंज की बात कर रहा है ज़द लेट अस प्ले दा चेस होगा नेश्ट कोचने यूज दा कोरेक्ट एंटोनीम फोर दा बोल्ड वर्ड यानि की जो बोल्ड में लिखाया है इसमें प्रीति का इसमें पूछ रहा है कि एंटो तो प्रीति मतलब होता है कि सुन्दर ठीक है सुन्दर और इसका एंटो क्या हो जागा ओप्सन नमबर ए अगली यूजी जाता है बद सुरत नेश्ट को चने के चेंट फोलोविंग नाून इंटु भर्भ याशिज कि इस नाउन को जो दिया वा एपाप्याहं स्वीनिटीव यहां फिल करना इंफिनिटीव क्या होता है भर्भ के पलस पहले टू लगता है टू पलस भीवन होता है कहा है यहां है टू भीवन एन है इस नोट इजी टू प्लीज ओल फिपूल यानि कि सभी लोगों को खुश करना आसान नहीं है नेस्ट कोच्चन है ट्वेंटी इसमें के राइड दा कोरेक्ट पुल्रल फ़र्म डगभेन वर्ड ठीफ यानि यह चोर है इसका पुल्रल वर्व क्या हुआ जिस सब्द के अंत मेंने एफ रहता है उसका पुल्रल बनाते कैसे एफ को हटा करके आई आई तो रहेगा एफ को हटा करके उसमें क्या करते हैं एफ हटा करके भी एस लगा जाते हैं इसका एंसर हो जागा सी थीब्स नेश्ट कोशन है कि निमलिकी तुम्हें से कौन से बिटाइमिन की कमी के कारण असकरवी रोग होता है तो असकरवी रोग होता है बिटाइमिन C के कमी के कारण से, ठीक है, अब यहां important question पूछा जाता है, कुछ देखिए, तैयारी करने का बहतर तरीका यह होता है, जब आप question पढ़ें, आपके सामने कोई भी question है, तो उससे related जितने भी important चीज़ें, जो की exam में पूछा जाता है, उसको एक साथ revision कर लेना चाहिए, जैसे अब यहां vitamin की खोज किस ने किया, तो फंक ने किया, ठीक है, यह ध्यान रखना है vitamin A की खोज किस ने किया, मेकूलन किया, ठीक है, यह ध्यान रखना है vitamin A और D, यह दोनों का खोज मेकूलन किया था, ठीक है, अब vitamin C का खोज किया है, सजेंट ग्योर्गी, सजेंट Next question है कि मानब शरीर में सबसे लंबी असथी है इसका Correct एंसर है फीमर कि हड्डी जो की जांग में पाया जाता है सबसे लंबी है अचिए ठीक है सबसे छोटी हड्डी कॉन सी है तो अस्टेपिज हड्डी है जो की कान में पाय जाता यह ध्यान तो फिर कोशन है कि किस पोसक तत्वों का सर पर्थम मुह में पाचन होता है इसका कोरेक्ट टेंसर है कार्वो हाइड्रेट का पाचन जो मुख गुहा से ही शुरू होता है एक कोस्चन ही आता है कि जो भोजन है या तो कार्वो हाइड्रेट का आंतिम पाचन खाहा होता है तो आंतिम पाचन हो कि कौन सा अधातू बिद्दूत का सुचालक है तो यही अधातू जो ग्रेफाइट है यह बिद्दूत का सुचालक होता है यह मातर अधातू है जो कि बिद्दूत का सुचालक होता है बांकि नॉर्मली क्या होता है कि जो अधातू है वो कुचालक होता है बिद्दूत का ले एंथ्रसाइड कोईला है। सभसे उच्छ किस्म का कौईला एंथ्रसाइड कोईला यह पूछा जाता है। ने जिस्ट कर्चन है कि उच्छ रक्त चाजान का प्र्मुख कारन क्या है। इसका correct answer है मानसिक तनाब, एक question important पूछा जाता है कि रक्त चाप को जो मापने वाला यंत्र है उसका नम क्या है, तो अस्फाइग नो मेनोमीटर है, ये रक्त चाप मापने का यंत्र है, एक question ये पूछा जाता है कि रक्त चाप को किस गरंथी द्वारा नियंत्रित किया जाता तिए अब भिद्व धारम आपने का यंतर क्या है तो ए मीटर है यह ध्यान रखना है ठीक है अजा विद्व धागाए कि मैं नेश्ट परण कि हायजा किसके कारण होता है इसका पॹरेक्ट अंसर है बेक्टरिया के कारण होता है ठीक है दूसी तो जल और भोजन से हाईजा होता ये ध्यान रखना है अब बेक्टेरिया की खोज किस ने किया तो बेक्टेरिया की खोज किया लुवेन होक आचा वाइरस की खोज किस ने किया तो इवन वास्की ने किया ये ध्यान रखना है नेश्ट कोच्च ने कि सरव पर्थम परमानों सिधान्त को किसने परस्तूत किया था इसका correct answer है जोन डॉल्टन ने प्रभानों सिधान्त को किसने परस्तूत किया डॉल्टन ने ठीक है अब एक आता कि प्रभानों के नाभीक की खोच किस ने किया तो रदर फोर्ड ने किया ये वी ध्यान रखना है नेश्ट कोचन है कि बायू में नाट्रोजन का परतिसत कितना होता है तो बायू मंडल में सबसे ज़्यादा कौन सा गेस होता है नाट्रोजन ही होता है ठीक है वो होता है 78.03 परतिसत ठीक है अब इसी तरह एक कोचन ये ध्यान रखना है कि कोचन अगर पूछा जाए कि मानब मानब शरीद में सबसे ज़्यादा पाया जाना तत्व कौन सा है तो ओक्सीजन है ठीक है मानब शरीद में सबसे ज़्यादा पाया जाना तत्व कौन सा है तो ध्यान इसे रखना है मानब शरीद और भूपरटी में दोनों में ओक्सीजन सबसे ज़्यादा पाया जाता है नेस्ट कोशन है कि धोकला बनाने में पर्युक्त विधी क्या है तो इसका correct answer है खामीरी करन, धोकला बनाने में पर्युक्त विधी खामीरी करन, नेस्ट कोशन है 32, दोस्तों जो side से हम extra facts बताते हैं कि ये भी पूछा जाता है, इस पर काफी important जो question पूछा जाता है वो important ही बत question, ठीक है, वो state में ने ये था question, लेकिन हम extra जो side से बताते हैं कि ये भी पूछा जाता है, उससे कई question बेहार teacher exam में पूछा गया है, नेस्ट कोशन है कि टाइफाइड बुखार किस के द्वारा होता है, ये होता है जिवानू के द्वारा, ठीक है, अब जिवानू जब भी तो आपको तुरण दिमाग में आ जाने चाहिए, वेक्टेरिया के खोज किस ने किया, लिवेन होक ने किया, ये ध्यान रखना है, next question है, कि आधोनिक TV की screen किस से बनी है, तो इसका correct answer है, परकास उतसर्जन वाले diode से, ठीक है, आधोनिक TV की screen किस से बनी है, परकास उतसर्जन वाले diode से, एक question ये पूछा जाता है, कि जो TV remote control है, उसमें किस तरंग का परियोग होता है, तो उसमें अबरक्त तरंग का परियोग किया जाता है, ये ध्यान रखना है, next question है, बिद्दूत की press, heater, बिद्दूत केतली, आधी किस ततों से बनी होती है, इसका correct answer है, नाइक्रो कारक क्या है, तो इसका correct answer है, जीवानु, जीवानु जब भी आये, तुरंट दिमाग में आजाते है, जीवानु खोच किस ने किया, लिवेन होक ने, next question है, निमलिकित में से कौन सा विसानु अती संक्रमक रोग, चेचक के लिए जिमेदार समझा गया था, तो इसका correct answer है, ये वेरिसेला विसानु, अच्छा विसानु को कोच किस ने किया, इवानो वास्की, ठीके, अब यहाँ आया चेचक, ठीके, चेचक का टीके को कोच किस ने किया, एडवर्ट जेनर ने किया था, next question है, निमलिकित में से दिल्ली के खी सुल्तान ने बरहमनों पर पहली बार जजियकर लगाया था इसका correct answer है फिरोच सा तुगलक ने लगाया था ब्रह्मनों पर सबसे पहले जजियकर किसे लगाया फिरोच सा तुगलक ने ठीक है आज या तुगलक बंस का संस्थाफ है कोन है तो गयासिद्दिन तुगलक है नेश्ट कोश्चन है कि निमलिखित मेंसे कौन सब बक्र कर की दरों तथा सरकारी राजसों के बीच संबन्द को दरसाता है इसका correct answer है लोफर वक्र ठीक है ध्यान रखना है कि कर की दरों तथा सरकारी राजसों के बीच संबन्द को दरसाता है लोफर वक्र नेश्ट कोश्च इसको डोडा बेटा यह तो डोडा बेटा भी कभी देगा ओप्शन में ठीक है एक कोचन अगर यह पूछा जाने कि नील गिरी पहाडी के सबसे उंची चूटी कौन सी है तो यह दोडा बेटा यह धियान रखना है नेश्ट कोचन है कि भारत का राष्टपती अपना त्याग पत्र किसे सोंपता है तो उपर राष्टपती को सोंपता है ठीक है यह धियान रखना है और एक question ये पुछा जाता है important question है कि राष्टपती पर महावयोग किस अनुच्छेद के ताथ लगा जाता है तो अनुच्छेद 61 के ताथ next question है कि बकसर का यूद किस के किस के बीच हुआ तो इसका correct answer है मिरकासीम और अंग्रेज के बीच हुआ था ठीक है बकसर का यूद अब बकसर का यूद हुआ था कब 1764 में हुआ ठीक है एक question बिहार के द्रिश्टी से यह कि मिरकासीम यह आया नहीं एक क्योंग्यर कुराज़ानी किस ने बनाया तो मिरकासीम ने बनाया था यह ध्यान रखना तो अजात सत्रू ने अपने पिटा विसर हत्या कर दिया था और अजात सत्रू के पुतर उदाईन ने अजात सत्रू की और इस श whenड़ कर दिया था ठीक एी यहां जाता है अब यह उदाईन जो है कि सफतर के फोटी थ्री है cancel 33 में यह है कि राजा भोज निमलिकित में सिकिस बंस से सम्मनित था तो यह परमार बंस का सासक था राजा भोज ठीक है परमार बंस की राजदानी पूछे कहां है तो धार है ठीक है परमार बंस की राजदानी धार है राजा भोज की राजदानी धार थी और इसका पर्थम रा लूंच किया गया तो 14 जुलाई 2023 को ठीक है 14 जुलाई inspiring लूंच किया गया लेकिन यह चंद्र हाशन पर लेंड कब किया तो 23 अगस्ट यह ध्यान रखना है Qui यृआ तो सब्चानेंлिक। was kang jadi है तो इसका इंसर है गुरु अंग देव ने किया था गुरु रिपी की शुरुआ ठीके एक इंपोटेंट कोस्चन ऐए अपने दृष्टी से कि सिखों के दस्वे गुरु कौन थे तो गुरु गुविन सिंग थे क्यूं इंपोर्टेंट है कि गुरु गुविन सिंग का जन्म का हुआ था तो पटना साहिब यानी पटना सीटी में हुआ था कि 2011 के जनगनादा के नुसार भारत में निमलिखित में से किस राजे में लिंगा नूपात सरवाधिक रहा है तो इसका क्रेक्ट एंसर है देखे लिंगानूपात जो है कि सर वाधिक तो सबसे ज्यादा के एलाल में है लेकिन option के हिसाब से इसका एंसर हुगा टमिल नाडु क्योंकि केरल के बाद तमिल नाडु ही है सबसे ज्यादा लिंगा नुपाद अगर पूछ दे तो केरल अगर अप्षन में तो केरल एंसर होगा वहां का लिंगा नुपाद 1084 ठीक है परती फिमेल एंख influen ठीक है परती मेल या मेल नेस्ट कोश्चन है भारत का विशालतम छेतरफल वाला राजी यानि छेतरफल के दरिश्टी से सबसे बड़ा राजी कौन सा है तो राजस्थान है ठीक है छेतरफल के दरिश्टी से सबसे छोटा राजी गोवा है ठीक है जनसंख्यां के दरिश्टी से सबसे बड़ा राजी तो सिक्की में, नेश्ट कोश्चन है, कि कि संसोधन द्वारा पंचायतों को संबैधानिक दर्जा दिया गया, तो संबैधानिक दर्जा पंचायतों को मिला 73 मा संमिधान संसोधन, देखिए पंचायती राज से जब भी कोश्चन आया पंचायतों, तो नगरपालिका को साथ स तो लाख और पंचायती राज सबसे को पहले की राज पहले सब्सुर्ण नागव bardzo फिर्म राजास्थान के नागवर सब शुबशन होगा हुआ था एक एक पूचते कि जिस्टीर पूचा जाता था है कि राम project क में हुआ यह important इसली ज़्यादा है कि किस goal mage..... Indi 01 जी ने भाग लिया था दो तो और person नंबर डी ओगे 14 दिन अच्छा एक कोच्चन आता है कि धन विदय को किस सदन में पेस किया जाता है तो ध्यान रखना है धान विदयों केबल लोकसवा में पेस किया जाता है नेश्ट कोच्चन है कि वह दर जिस दर पर भारती रिजर्व बैंक को रिन देता है वो क्या कालात है तो यह कालाता है रिभर्स रेपो रेट ठीक है भारती रिजर्व बैंक क्या है भारत का केंद्रिय बैंक के यह ध्यान रखना है आरवी आई केस्थापना 1935 में वह था एक अपरेल 1935 में आरवी गवर्नर को नेश्ट कोचन है कि रथ यात्रा परसिद्य त्यवहार है तो यह कहां है पूरी का ठीक है पूरी पूरी का जगनाथ मंदिर है भागवान विश्णु यह जगनाथ मंदिर को यह जगनाथ को समर्पी थे यह कहां है तो उडिशा में यह ध्यान रखना है नेश्ट कोचन है कि इस्राइल की संसद का नाम क्या है ठीक है इसका कोरेक्ट एंसर है यह नीशेट इस्राइल की संसद का नाम है नीशेट आप देखिए क्या कि कुछ संसद जो की पडोसी देश है उसका याद रखना जुरूरी है जपान का क्या है डायट और नेपाल के स परबरतक कौन थे तो इसका पूरेक्ट एंसर है बदरायन था ठीक है बदरायन उत्तर मिमानसा के बदरायन एक पूछा जाता है पूर्ब मिमानसा के तो वह है जैमीनी कोच्चे नमबर 55 में कि पंचायतों को सम्मेधानिक अधार परदान करने की सिफारी सरपर्थम किस समीते ने की थी तो इसका कोरेक्ट एंसर है ये किया था लच्मी मल सिंगवी समीती ने लच्मी मल सिंगवी समीती ने अच्छा ये बलबंत राय महता मालूम एक इंपोर्टे द्री अस्तर्य पंचायत का सुजाव किस ने दिया तो अशोग मेहता ने दिया इससे याद कैसे रखना ये दरी स्थे टीन सब्ध आएगा बलबंत राय महता दù असतर्य वला पूछा त्हीन ने देर भारत का सबसे दच्छिन्टंबिंदू इंद्रा पोइंट की दूरी भूमाच दिरेखा से कितनी है इसका correct answer है 886 किलो मीटर है एक question important यही है simple में कि भारत का सबसे दक्षिदन बिंदु कौन सा है तो इंद्रा point है यह ध्यान रखना है यह पूछा जाता है और भारत का उतरी बिंदु कौन सा है तो वो इंद्रा call है जमू कस्मिर में next question है भारतिय थल सेना के पूर्वी कमांड का मुख्याले का है इसका correct answer है option number sequel कतम है ठीक है दोस्तों जो last में math और reasoning है उसका भी solution हम लोग करेंगे और यहां एक question यह पूछा जाता है कि भारतिय थल सेना जो दिवस कम मना जाता है तो 15 जनवरी को यह ध्यान रखना है next question है कि प पर्युक्त में से कोई नहीं देवराप पर्थम के समय आया था निकोलो कांटी ठीक है एक question important आता है कि निकोलो कांटी किस देश का यात्री था तो इटली का था इसे याद कर लेना ठीक है और एक question यह पूछा जाता है कि यह जो बिजय नगर है बिजय नगर समराज के संस् से करते हैं तो इसका करता है राजसवा के सदसी करता है इसका correct answer हो गया बी नेस्ट कोचने कि निमलिकित में से किस अधिनियम द्वारा ब्रिटिस सरकार ने भारतिय परसासन को सीधे अपने हाथ में लिया था तो इसका correct answer है 1858 के अधिनियम के ताथ नेस्ट कोचने कि संगी किस अस्थान पर आता है इसका correct answer है अंडवान निकोवार दूप सम्हों में सबसे पहले मानसून आता है और एक सबते के बाद वो केरल और मालावार तट पर पहुंचता है केरल और मालावार तट पर नेस्ट कोचने कि निमलिकित में से कौन रिजर्व बेंक का कार्ज नही पर ने सक्तिकांत दास नेश्ट कोचने भारत में सम्मिधान के किस अनुच्छेद में बीतिये आपातकाल को रखा गया है तो इसका correct answer है 360 360 अनुच्छे 360 में बीतिये आपातकाल है ठीक है देखिए महतपुर्ण तीन अनुच्छेद जो की बीतिये मतलब कि आपातकाल से संबंदित है और वो पूछा जाता है जिसे राश्टी आपातकाल किस अनुच्छेद में तो अनुच्छे 312 में राष्टपती सासन किस अर यह तो कई बार लगा है इससे ध्यान रखना राष्ठपति शासन के बिहार में कितनी बार लगा अब तक तो आठ वर राष्ठपति शासन बिहार में अब तक लगाई कि संसद के अंतरगत सामिल होते हैं तो इसका correct answer है राजपती और राजसवा और लोगसवा ये तीनों सामिल होता है तो उपरिगत में से एक से अधिक आज़े यहाँ एक important question ये पूछा जाता है कि संसद किस अनुछेद में हैं मालूम हैं तो देखिए बताते हैं राजसवा की संचिद में तो असी में अनुछेद असी में लोगसवा की संचिद में तो अनुछेद 81 में हैं देखिए इसे याद कैसे रखना है देखिए, आसान तरीके से याद ऐसे रखना है यह लगताव हैiors 89 80 इसको सिंasında में बोलना ऐस是 शरल 100, rho, लो, सरल, सरल में आगया 3ों, संसद, राजसवा, अलोकसवा, सरल 89, 81, २िश्ट को चने कि निमलिकित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, तो इसमें सही सोमेलित कुन नहीं हें are by India इसके लेखक हैं लाला लाजपत रोल एदएंडिया कि लैखक जो है बो सामयन कमिशन भारत आया था गोरा नहीं तो इसकाय। बिरोध किया थे तो उनको क्या लाथी खाने से उनकी मिर्त्य हो To तो जब लाठी खाये थे तो वो क्या हुआ अनहपी हो गिया है यह पी बेचारा थे लेकिन अनहपी हो गिया तो अनहपी इंडिया के लेखा कौन हो गिये लाला लाजपतर है नेस्ट कोश्चन है कि निमलिकित में से 31 दिसंबर 1928 को दिल्ली में हुए सर्व दली मुस्लिम समेलन किया देक्षिता की थी तो यह किस ने किया था आगां खाने किया था ठीक है इसपी से रिलेटेड आये तो कोशिस करिएगा कि इसपी से रिलेटेड कोई और एक इन इंपोर्टेंट घटना को रिलेट कर लेने तो याद रहेगा जैसे भारतिय अंतर देशिये जलमार्ग प्रादिकरन का गठान 1986 में हुआ था और एक इंपोर्टेंट कोश्चन है जो इसमें पुछा कि एक सेर बजार का नियामक सनस्था है तो सेर बजार से इसको कौन कंट्रोल करता है तो सेवी अस्टोक अक्षेंज बोर्ड ओफ इंडिया सेवी सेवी का मुख्याले का है मुंबई में यह ध्यां रखना है अचा भारत में उपवोक्ता संरक्षन अधिनिय port 1986 में और परियाव्रन संरक्षन अधिनियम 1986 में और एक पीछे क्या और बहरती आंतर देशיה जलमार्ग प्राधिकरन 1986 में तो यह तीन चीज słu precautions में ऐसे याद रखना है अंतर merchandise है जल और वोगता संरक्षन और परियावरन संरक्षन अधिनियम 1986 में नियस्ट क्वेचन है नियुयार्क पुलीस बिभाग में सर्वोच पद हासिल करने वाली पहली दचिन ACI महिला कौन बन गई है तो इसका कोरेक्ट एंसर है परतीमा भुलर मालडो नाडो ये क्या हुआ कि नियुयार्क पुलीस बिभाग में सर्वोच पद हासिल करने वाली पहली ACI महिला है परतीमा भुलर मालडो नाडो नेक्स्ट क्वेचन है हाली में बुजर्गों की हवाई यात्रक के द्वरा तिर्थ दर्शन कराने वाले देश का पर्थम राज्य कोन बन गया है तो मध्यपर्देश मध्यपर्देश में सबसे ज़्यादा जो बन छेत्र है छेत्र फल में तो बन का है मद्यपर्देश में सबसे ज़्यादा बाग का है मद्यपर्देश में और सबसे स्वक्ष सर कौन सा है इंदोर है जो कि मद्यपर्देश में यह ध्यान रखना है नेश्ट कोचन है कि 25 माई 2023 को किस राज के मुख मंत्री ने राज्य को पूर्ण ई-governance राज्य घोशित किया है तो इसका correct answer है केरल ने ठीक है केरल से important question यह धायन रखना है सबसे ज़्यादा यह सरवाधिक लिंगा नुपात कहा है कौन सा राज है केरल है और सरवाधिक सबस्टना के अनुसार कौन सा देश जूलाई में फिर से युनेस्को में सामिल होगा तो इसका correct answer है अमेरिका ठीक है अब इससे ज़्यादा इंपोर्टेंट यह है कि युनेस्को की अस्थापना का हुआ 1945 में युनेस्को का मुख्या लेका है पेरिस में फ्रांस की इस देश में रखी तो यह रखा लाए अस्ट्रलिया में लिटिल इंडिया गेटवे अस्ट्रलिया में यह ध्यान रखना है नेस्ट कोश्चन है कि राष्टी होमियोपोथिक सम्मेलन होमो कॉन 2023 का आयोजन किस सार में किया गया है तो यह किया गया है देहरादुन में देह रभ खंड की राजधानी किस की पुर्वख किर्केटर को तिर्पुरा टुरिज्म के ब्रांड एम मेस्टर नुखत किया है तो या तो इसके और किस देश के साथ है सौधी अरब के साथ है नेस्ट कोच्चने भारती नोसेना ने अपनी पहली स्वधेशी बोट डेश का पहला समुद्री परिक्षन गोवा में गोवा से मुंबई के बीच किया तो किसका किया तो इसका कोरेक्ट एंसर है फास्ट इंस्पेक्टर का स्बसेना नेस्ट कोच्चने कि बर्श 1944 में कोड सुखर संब्मेलान की मेजवानी किस देश के त्वारत किया जयेगा चिसका एक कोच्चन में यह आता है कि कोड में कौंसा देश देश शामिल है तो और अमेरिका अश्ट्रलिया यह किस देश ने अपने परियेटन उद्यों को पुनर जीवित करने के लिए 2025 को विश्यस परियेटन बर्स घोशित किया है तो ये किये हैं नेपाल ने ठीक है नेपाल के राज़दानी का है काठमंडू नेश्ट कोचन है कि ग्री लक्षमी योजना और अन्ना भागी योजना किस राज़े में फिर से सुरू की गई है तो इसका कोरेक्ट एंसर है करनाटक में किया गया ठीक है अन्ना भागी योजना ग्री लक्षमी और अन्ना भागी योजना करनाटक में करनाटिक गिराजदानी का है बंगलूरू नेस्ट कोचन है अब मेत का सुरू होता है यहां से मेत में यह पूछा गया है कि किसी परिक्षा में नेहा और जोवा को अकांचा से 20% और 50% अधिक अंक आता है तो नेहा का अंक अकांचा के अंक का कितना परिक्षा थे देखिए इसको simple में ऐसे बनाना है ऐसे question है तो जैसे जैसे question में बोलता हो आईसर से लिखते जाना है simple यह है इसमें understanding का और कुछ भी नहीं है इसमें क्या है कि नेहा और जोवा को अकांचा से 20% और 50% Rs.3 तो ऐसे सिम्पल लखेगे नेहा लख दीजे पहले और क्या जोए जोओ और क्या है अकांचा से तो आकांचा से जञादा मिलохाय है कितना जदा मिला कि यानि कि 120 हो जाएगा नेहा को अट जोआ को कित나हा मिला पंचास पंचास एक है कि नेहा का आंक एनेहा का 120 शे अकांचा से अकांचा से यानि आकांचा एक 100 साथ है ठीक है सिंपल एक सबीज फ्र सब्सक्राइज है किसी के यह अगर पुछotechn में पंदर रूपिय परती दर्जन की दर 250 केला खरीदता है ठीक है और यदि वह सभी केल को 1 रुपया परती केला की दर से बेच देता है तो उसका हानी क्या होगा तो हानी निकालने में क्या है करे मुल और बिकरे मुल निकाल लेंगे तो हानी निकल जाएगा तो देखिए बिक्रे मूल पहले क्या हो जागा देखिए 250 केला है और एक रूपिय परती केला करके देशा बेचा तो बिक्रे मूल कितना हो गया 250 रूपिया परती केला के दाम एक रूपिया है तो बिक्रे मूल हो गया ASP 250 रूपिया करह मुल कितना हुआँ दिखे 15 रुपिया पर ति दर्जन, यानि 12, तो 12 केला के दम 15 रुपिया यानिकि एक केला के दम कितना हो जाएगा, 15 बटे 12, ठीक है, और कितने 250 केला ख़र जाएगा, 250 गुणा कर देंगे 250 से यह करे मुल हो जाएगा, इसको काट देजी थोड़ा, 3 से कर जाएगा, 3 से पंदरह, 3 चोक बारा, ठीक है, 2 से एक बार काट जिए, 2 से ये, 2 से 125, ठीक है, आब यहां 125 गुणा 5 कर देंगे, तो 625 हो जाएगा, था 625 बटे 2 यह हो गया करय मूले ठीक है यह करय मूले और यह बिकरय मूले ठीक है आप देखिए इसको निकाल लेंगे बिकरय मूले करे मूल में विकरे मूल ये दोनों का अंतर जो होगा वो हानी होगा तो एक बार फिर से यहां समझिये कि करे मूल हो गया था 625 बटे 2 अब विकरे मूल ले 250 इसको निकाल दीजे डिफरेंस दो हो गया और 625 माइनस एक दूनी 2 यानि कि यह 2800 यानि 500 तो बराबर में कितना हो यह आंतर हो जाएगा छह 125 में 500 गट तो 125 बटए 2 यह होगा हानी तो हानी परतिसत निकालना है तो बटे में क्या डालेगे क्रेमूल क्रेमूल कि इतना है 625 बटे 2 तो 625 बटे 2 यहां करेंगे, नीचे तो इसका उलट जाएगा 2 बटे 625, ठीक है, अब गुना 100 कर देंगे, परसेंटेज में निकल जाएगा, अब देखे, 125 से यह 625 कट जाएगा, कितना 5 बार में, अब 2 से 2 यह कट गिया, अब यहां 5 से यह 100 काट देज़े, 20 बार में, तो यानि 20 परतिसात हो गिया, एंसर इसका, इसका हो गिया, 20 परतिसात हा नहीं हुआ, नेस्ट कोचने, अगर समझ में आये, तो एक बार वीडियो फिर से देख लिजएगा, ठीक है, बेख करके, और उसके बाद भी कोई दीक्कत हो, तो कमोंटे में पुछिएगा, नेस्ट को पिलार को 30 परतिसात लाब कमाना हो, तो कितने में बेचेगा, इसको सिंपल है, पहले क्या है, करे मूल कैसे निकलेगा, 110 है, रुपे में बेचा, बिक्रे मूल में होल वेलु का उल्टा गुना करते हैं, होल वेलु पिछले वीडियो में आपको बताए थे हम, 10 परतिसात ल उपर में जुटके 11 बटे 10 हो गया होल वेलू अगर हानी बोलता तो यह 10 में से एक घट जाता यानि 9 बटे 10 हो जाता होल वेलू तो यहां लाभ बोला है तो होल वेलू 11 बटे 10 है इसका उल्टा गुना करेंगे तो करेमूल आजाएगा अगर करेमूल दिया हुआ है उसको तीस परतिसत लाव पर कमाना हो, तो कितना में बेचेगा, अब विक्रे मुल निकालना हमको, ठीक है, तब 30 परतिसत को होल विलू कितना हो जागा, 30 वटे 100 करेंगे, सुन्य से नीचे एक सुन्य कटेगा, 3 वटे 10 होगा, होल विलू हो जागा, 13 वटे 10, इसको सिधा गुना कि जागा, इनमें से कोई नहीं, नेश्ट कोच्च ने, कि एक विद्यार्थी 40 परतिसत अंग प्राप्त किया, और वह 40 अंकों से ओसफल हो गया, ठीक है, देखे, 40 परतिसत अंक प्राप्त किया, और 40 अंकों से ओसफल हो गया, ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, कि 40 परतिसत ज है उसमें अगर 40 जोड देंगे ? तो वो सफल हो जाता ? याँनि सफल कचोर जो मार्क हो वो फूर उतना होता आगे लिखा है कि दूसरा विद्यार्ति जिसने 400 अंग प्राप्त किया और वह सफल होने से 40 अंग अधिक लाया यानिकि सफल ओने से 401 अंग अधिक किया और वह 40 अंकों से ओ सफल हो गिया ठीक है ओ सफल हो गिया तो 40 अंकों से ओ सफल हुआ था तो लाया था कितना तो सफल से 40 कम लाया तब तो वह 40 अंकों से ओ सफल हो गिया तो सफल सफल अंक जो है तो सकिंड वाले में कहा गया है कि 400 अंक प्राप्त किया और क्या कि सफल होने से 40 अंक अधीक पाया ठीक है 40 अंक अधीक पाया तो पहले वाले में क्या कहा गया था कि 40 परतिसत अंक प्राप्त किया और 40 अंकों के अंकों से ओसफल हो गया, यानि कि देखें, ये 360 लाया था, तो 40 अंकों से ओसफल हो गया, 40 परतिसत अंक लाया, तो 40 परतिसत अंक उसका था कितना, तो उसका कितना हो जागा, 40 परतिसत बराबर हो जागा, 40 अंकों से ओसफल हुआ, यानि कि इसमें 40 घटा ये, यानि कि 320 लाया वो, तभी तो 40 अंकों से वो सफल हो गया, ठीक है, यानि कि 40 पर 30 सद बरावर हो गया, 320, तो आप इसको 100% निका लिए, तो अधिक्तमंग निकल जागा, तो 40, 42 कर देजिए, गुना 100, तो 100% निकल जागा, तो 4 से कार देजिए, यहां, 4, 32, 8, गुना 100, यानि इसमें, इसको क्या करें, 3, गुना 3, 3, 9, 9 में से गिया, 8 बटे, 3, 9 में से एक गिया, 8 बटे, 3, तो 3 यहां, फिर यह उलट जाएगा, उपर जाएगा, 3 बटे, 8 हो जाएगा, ठीक है, फिर यहां, 8 गुना 1, अभी नीचे वाला कानिक खदम हो गया, अब 8 गुना 1, 8 है कह गा, 8 माइनस 8 बटे, 5, अब इसको गुना करिए, 5, 8, 4 में से, 8 गिया, 32 बटे, 5, अब इसको पुर्णांक में लिख देजिए, तब 5 चोक, 30 है न, और 2 बटे, 5, यहनि 6 पुर्णांक, 2 बटे, 5 इसका इंसर हो जागा, नेश्ट को चने, कि रूट A माइनस रूट B, और र निकालना बहुत असान है, इसको क्या करिए, दोनों एक सम 小ी यह होगा, एक सम फिक्रन हो जोड़ दीजिए, इससे क्या होगा, कि देखे B और B कट जाएगा, जोड़ेंगे तो, और एक root A और एक root A यहां तो 2 root A बराबर क्या हुआगा? जब जोड़ेंगे तो 6 और 4 यह बराबर में वह जागा 10, यहां इससे क्या होगा? 2 से 5 सकट गिया, यहलिकि root A बराबर निकल गिया 5 अब root A बराबर 5 निकल गिया तो यहां लिख लेते हैं रूट A बराबर 5 ठीक है अब यह रूट A कमान इसमें रख दीजिए 5 यहां 5 रखेंगे तो यहां रूट B बराबर क्या हो जाएगा यह 5 इदर आके घट जाएगा 4 में से 4 में से 5 गिया तो माइनस 1 आप देखें रूट A कमान 5 है रूट B कमान माइनस 1 है दोनों को गुना कर माइनस 5 इसका एंसर क्या हो जागा माइनस 5 नेश्ट को चने कि 130 के संपूरक कोन अगर संपूरक कोन पूछ लेता तो सिंपल हो जाता है जोड़के 180 पूरा देना ठीक है तो इसका हो जाता है 50 एंसर 50 डिगरे लेकिन यहां पूछा क्या है कि 130 के संपूरक कोन का पूरक कोन यानि इसके संपूरक कोन जो है, उसका पूरक कोन कोन सा है, तो संपूरक कोन का योग होता है, देखिए 180, और पूरक कोन का योग होता है, 90, यह याद रखना है, तो हिसाब जो भी पूछेगा बन जाएगा, ऐसे भी रिलेट कर लिए संपूरक, यह बड़ा है, तो इसका पूछ रहा है पूरक तो इसको क्या जोड़के 90 पूरा ना तो पांच और चार जोड़ेंगा 90 हो जागा पांच और नो तो यह इसका वाइंसर हो जाएगा सी नेस्ट को चने कि 25 पलंका क्रेमुल सिंपल में लिखते चाहिए 25 पलंका क्रेमुल सीपी बराबर कितना है 15 पलंका विएकरेमुल के बराबर है 15 पलंका एस पी के बराबर एट सिंपल नमें लिखते जब्रह जोड़ेगा द्वल ऐस पी इसको सीपी इदर कर दीजिए तो क्या हो जाएगे अगरीपन्दरह इदर आ जाए यनिकि 25 पैंदरह आ यहां देख़िए 20 क्रेमुल γ कितना है बट पंद्रह तो इसमें क्या परतिसत निकालना है गुना 100 कर देजें तो देखिए पांच दुनी दस पंच तीया पंद्रह यहां के रागे दो अगुना एक सो 200 अब बटा में 3 200 बटे 3 कितना हो जाता है 66 पुरनांग 2 बटे 3 परतिसत इसका एंसर होगी है नेस्ट कोच्चन है कि जडेजा ने 15 पारियों में 45 रन के उसत से रन बनाये 26 मी पारिय में उसने सतक बनाया तो उसका आउसत रन क्या होगा इसमें यहां एक error है 26 में यहां 16 पारियों होगा तो अब इसको क्या करते हैं simple में जो 15 पारियों जो रन बनाये तो cool run कितना हुआ उसको निकालते हैं पहले तो 15 और गुना 45 करेंगे 15 गुना 45 करेंगे जब यह cool run पहले निकल जागा पंद्रे पारियों का कुल रन निकल जाएगा 675 ठीक है फिस 16 पारिय में उसने 100 रन बनाया यहां 100 रन जोड़ दीजिए तो 16 पारिय में टोटल कितना हो गया 600 और 100 14 रन हो जाएगा एंसर कि किसी बर्ग के छेत्रफल में परतिसत परिवर्तन 69 परतिसत है तो बर्ग के विकर्ण में परतिसत परिवर्तन क्या होगा तो बर्ग के विकर्ण में क्या होगा तो इसका एंसर हो जागा देखिए इसको बनाने के लिए तो लेंदी प्रोसेस हो जाए थीक है देखिए चेतरफल में जो होता है रोट2 इन टू एक भूजा इसमें एक भूजा आता है टीक है यानि कि भूजा अगर बुजा में अगर बृधी होती है तो उसका छ defendant में कितना बृधी होगा तो ये भी फरमूला से निकालते हैं ठीक है ये भी फरमूला हाता क्יע आता A पलस B पलस A B बटा 100 ठीक है तो ये छ Eb banks में परिवर्टन हुआ तो इसका भूजा क्या होगा थो इस भुजा में परिवर्तन अतना बर्ग के छेतर हता परिवर्तन ये तना नवा यानि कितना परिवर्तन उआ तो इसको सिंपल में निकाल दिजी उप्शन से करें देखे 30 हुआ होगा अगर 30 Parish 30 कोई भी ओप्शन चेक करिएगा तो देखे 30 वाले में दिख रहा है सिम्पल 30-30 गुणा 30 ए भी यानि बटर सो करेंगे तो देखे 69 परतिसात रांसुनी से सुन कट गिया 30-36 और 59 यानि कि इसका था भुजा कितना है 30 परतिसात 30 परतिसात यानि बटर के विकर्ण में जो परिवर्तन होगा वो 30 परतिसात होगा नेस्ट कोचन है 93 93 में है कि 2160 रूपिय यानि 2160 रूपिय को ABC के बीच ने करमसा एतना के अनुपात में विवाजित किया गया है जब यहाई तीनों को जोड़के पहले अनुपात एक कमान निकाल देते हैं ये अनुपात 5-3-8-2-10 यानि कि अनुपात 10 बराबर दिया हुआ है कितना 2160 रूपिय तो अनुपात एक कमान कितना हो जागा सुन से या सुन कट यह अनुपात 1 कमान हो गया 200 सोला रूपिया, आप जो भी पूछेगा बता देंगे आप पूछ रहा है कि A और B के हिस्से में क्या अंतर है तो A कितना है, 2 और B कितना है, 3 दोनों में अंतर कितना है, अनुपात 1 तो अनुपात 1 वरावर कितना है, यह 216 रूपिया पलस Y Q, पलस Z Q, मानेस 3 X Y Z, यह बराबर होता है, इतना बराबर होता है सुत्र हाप, याद रखेगा, हाप इन्टू, X पलस Y पलस Z इन्टू, इन्टू में हो जाएगा X मानेस Y के होली स्क्वार, फिर हो जाएगा Y मानेस Z का होली स्क्वार फिर पलस हो जाएगा Z माइनस X का होली स्कॉर ठीक है, simple देखिए simple है, half into X plus Y plus Z और यह X माइनस Y का होली स्कॉर Y माइनस Z का होली स्कॉर फिर Z माइनस X के होली स्कॉर इस तरह से लिकेंगे इस सुत्र से निकल जाएगा अब देखिए कैसे 1 हाप into यह तीनों को जोड़ेंगे, X पलस Y पलस Z, सूतर जो होता है, वो 1382 आएगा, ठीक है, तीनों को जोड़ेंगे, और into, अब क्या है, X-Y के whole square, X कितना है, 469, Y कितना है, 460, तो, 489 में 460 गिया, तो, कितना होगा, –1, तो, –1 के whole square कितना होगा, वानी ओगा फिर वाई मानस येड़ कली स्कुर यानि कि यह वाई मानस जेड़ कितना है 43 g-3 मानस चरक चार क्रण कितना होगाँ अब बन गया 1625 एक 26 तो 26 अब हो गया क्या इसको मान लिजे 26 दो से काड़ देजे तो तेरा अब गुना 382 कर देंगे इसका एंसर आजागा 17966 अब रिजिनिंग का है कि A C M लिखा है ठीक है तो B क्या होगा सिंपल है देखिए A C M कैसे लिखा है अब क्या इसमें सबको आपको याद रखना हुआ इसका तो अ बैसे किस अस्थान पर जैसे याद रखना है यός 23 चैसे लिखा है अब देखिए यहां कैसे लिखा है एक कितना वन ओन आए यह दिख दिया आज जेए ही कितना है दो में अस्थान पर ए ऑर यानी 25 यह 25 25 पर कोन है यbst को C we राम का मुह पच्छिम की और है देखिए डारेक्शन वाला कभी विया तो आपको सामने इधर अपने सामने वह नौर्थ मानना नौर्थ इधर उसके अपोजिट हो जाएगा साउथ और इधर हो जाता है इस्ट और इधर वेस्ट यानि एन इस डबलू ठीक है आप पूछ रह आप देखिए अगर नबबबे घुमा तो आईसे तो सीधा इसे चला जाएगा लेकिन पैंचालिस तो आईसी जाएगा थिक है यानि कि उस सीधा नगोंके आधा यह 45 गोमेगा को लोकवाइस है घड़ी की दिशा में गोंता है फिर बोलता कि ऐसी दिखुरी फिर घूमता ह 80 डिग्री फिर गुमेगा तो यह हो जाएगा इसका 45 आई यह 45 90 यह हो जाएगा अब फिर 90 गुमाएगे तो इधर आ जाएगा यह 90 तो यह कौन से दिशा हो जाएगा इसको एक बार ऐसे बना लिजिए इधर उत्तर इधर इस्ट इधर साउथ इधर वेस्ट तो इधर है अभी फिलाल यह है तो यह क्या है दच्छीन और पूर्व दच्छीन इधर नीचे और इधर पूर्व यानि दच्छीन पूर्व इसका एंसर हो जाएगा इसका कोरेक्ट एंसर है दच्छीन पूर्व नेस् तो 25 अर एक कितना ओ है पंद्रे पर यह लिखा तेरे 25 यानि जोड के सब 28 पुरा रहा यहां तीन सी तेन पर 25 देखिए पर 28 पुरादिया कई है 11 पर यह 17 यह यहां कि 28 पुरा दिया इधर भी तो 23,58, तो 23 पे कोन है, W, आज 14 आई, 14 में कितना 14 जोड़ें, 14 पर फिर कोन आजाएगा, N, यानि T, W, N इसका एंसर हो जाएगा, C, नेश्ट कोचन है, कि लुप्त संखियां क्या है, तो यह क्या है, सिम्पल है, देखी, एक है, एक का स्क्वार, दो का स्क्वार, तीन का स्क्वार, चार का स्क्वार, पांच का स्क्वार, यहां कितना हो जाएगा, 6 का स्क्वार, इसका कोरेक्ट एंसर हो गया, 66, 36, 6 का स्क्व Гра SM परसों ये पर सुनी बाधु था ठीक है अब क्या बोलत राया के ल गाल के बाद याझी ये आज है तो कल रोगया ये यो उसके बाद यानि ये कि कौण सा दीन करो अधिगर है कि पहले सा नीवर था तुर सनी करता है तो सुतुर मुर्ग सांप और मेढक ये तीनों किसी तरह से मिलता जूलता नहीं है तीनों अलग अलगे पूरी तरह से इसका एंसर हो जाएगा बी सुतुर मुर्ग सांप और मेढक ठीक है दोस्तों इस तरह 60 100 होता है समाप और कोई भी डॉट हो तो कोमेंट में पुछीएगा और वीडियो